कांग्रेस ने प्रदेश के विकास के लिए कुछ नहीं किया, जो भी किया है सब कुछ हमने ही किया है। ऐसी भावनाओं से ओतप्रोत दिखाई दे रहे हैं आजकल मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और आशीर्वाद की बड़ी डिमांड है। दिन रात आशीर्वाद मांग रहे हैं और कह रहे हैं कि कल्याण और विकास हमारे ऊपर छोड़ दीजिए, हम कर देंगे। gyaneshwar patil जी के लिए मांग रहे हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि gyaneshwar patil जी का ज्ञान क्षेत्र को आबाद करेगा या फिर आने वाले समय में बर्बाद करेगा, ये भी अपने आप में एक बड़ा सवाल है। नमस्कार, मैं हूं गिरिराज शर्मा और आप देख रहे हैं Saral Talk. दोस्तों, सभी से एक ही अपील है कि इस आवाज को सब्सक्राइब कीजिए और इसे सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर शेयर कीजिए। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान कह रहे हैं कि कांग्रेस ने प्रदेश के विकास के लिए कुछ भी नहीं किया, हमने खेतों में पानी पहुंचाया लिफ्ट इरिगेशन से। ऐसा लग रहा है कि इसके साथ-साथ मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बहुत कुछ किया है जो कांग्रेस शायद नहीं कर सकती थी। कांग्रेस के विधायकों को जनसेवा का मौका दिया अपनी पार्टी में सम्मिलित होकर के। कोरोना के काल में सरकारें गिरी, नई सरकार बनी, जनसेवा की इतनी तड़प और भूख थी कि सरकारें गिर गई। इसके साथ ही साथ जनसेवा की इतनी भूख है कि petrol, डीजल, सिलेंडर आपको हजार रुपए तक पहुंचा दिया। क्या ये विकास कांग्रेस की सरकार कर सकती थी? नहीं, ये narendra modi जी की सरकार है जो कर सकती है और इसके लिए shivraj singh chouhan एकदम तैयार बैठे हैं। आप इन्हें उपचुनाव में जिताएंगे, आपको विकास ही विकास मिलेगा, सिलेंडर का, petrol का, डीजल का। और इसके साथ बहुत कुछ किया है जो शायद कांग्रेस कर ही नहीं सकती थी। बेरोजगारी की बात कर ली जाए, बढ़ा दी। मध्य प्रदेश की shivraj singh chouhan की सरकार ने पुलिस भर्ती इतनी सालों तक लटकाए रखी, परीक्षा की कई तिथियां दी, चयनित शिक्षकों को तीन चार साल में नियुक्ति दी, अतिथि शिक्षक लटके पड़े हैं। क्या ये कांग्रेस कर सकती थी विकास? जी नहीं, ये BJP की, narendra modi की सरकार ही कर सकती है। इसीलिए आप जब वोट डालने जाएं तो देखें कि विकास कौन कर रहा है। आप जब दिवाली पर तेल खरीदेंगे तो देखिएगा आपका तेल कौन सी सरकार निकाल रही है, कांग्रेस की या BJP की। उन दृश्यों को ध्यान में रखते हुए कीजिएगा। इसके साथ ही साथ मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan कह रहे हैं कि BJP की सरकार किसानों का दर्द समझने वाली सरकार है। देखिए ना कितना दर्द समझ रहे हैं किसानों का कि इतने महीनों से दिल्ली के बॉर्डर पर, गाजीपुर के बॉर्डर पर, सिंधु बॉर्डर पर बैठे हुए हैं। यह दर्द कांग्रेस की सरकार शायद नहीं समझ सकती थी, narendra modi की सरकार समझ सकती है, जिसमें shivraj singh chouhan बड़ी ही भूमिका निभा रहे हैं। इसके साथ ही साथ shivraj singh chouhan कह रहे हैं कि व्यवहारिक दृष्टि से देखिए आप, काम कौन करेगा, विकास कौन करेगा, जिसकी केंद्र में सरकार होगी, प्रदेश में होगी, कांग्रेस की तो है नहीं। तो इनडायरेक्टली कह रहे हैं कि वोट हमें ही दीजिए, कांग्रेस को जिता देंगे उपचुनाव में तो आपको कुछ विकास मिलेगा नहीं।
मेरे बहनों और भाइयों, आज इस चुनाव के परिदृश्य में भी आप देखें और एक तरफ narendra modi जी के नेतृत्व में भारत सरकार एक वैभवशाली, गौरवशाली, संपन्न और समृद्ध भारत के निर्माण modi जी के नेतृत्व में हो रहा है। आप अगर व्यवहारिक दृष्टि से भी देखो, काम कौन करेगा? क्या कांग्रेस का सांसद जीत गया तो कांग्रेस कोई काम कर सकती है क्या? आप बताओ। न दिल्ली में उनकी सरकार, न madhya pradesh में। जब थी नारायण भैया तब नहीं करा, तो अब तो कुछ है ही नहीं, अब वो क्या करेंगे?
BJP को जिता देंगे तो विकास के नाम पर बेरोजगारी मिल सकती है, जो पुलिस भर्ती है वो कई सालों तक लटक सकती हैं, कई सालों तक आपकी ज्वाइनिंग हो सकती है। ये कांग्रेस कभी नहीं दे सकती थी, शायद शिवराज जी की नेतृत्व वाली सरकार दे सकती है। इसीलिए वोट डालते समय सभी पहलुओं को देखिएगा, चाचा ताऊ फूफा फाफी मामा मामी के चक्कर में मत आइएगा, जागरूक बनिएगा और अपने घर वालों को बताइएगा कि हमारे रोजगार के नाम पर वोट दीजिए। हालांकि आपको बता दें कि रोजगार की बात कहीं नहीं हो रही, पानी, मकान, धान, गेहूं, खेत, इनकी बात हो रही है। इनमें कितना फायदा मिला है ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। क्या किसानों की आय दुगनी हो गई है शिवराज सरकार में, ये भी बताइएगा। आपके बच्चों को रोजगार मिल रहा है ये भी बताइएगा। और आपका कितना विकास हुआ है, सिलेंडर आपको कितने में मिल रहा है, petrol डीजल कितने में मिल रहा है, ये भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और साथ ही साथ shivraj singh chouhan जो दावे कर रहे हैं उन पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को हर जगह शेयर कीजिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।